करने वाले हैं आपको लेकर मैतमेटिस का 5.7 का सलूशन का लास लेकर जहां पर हम लोग मैतमेटिस के लेक्चर के अंदर में इसमें हम लोग NCRT के 5.7 से संबंदित हमने बहुत सारे कोश्चन जो है अभी तक उसका सॉल्ब कर लिया हुआ है चीके 5.7 में आपके कोश्चन करी आज का 14 के बाद जो भी कोश्चन बचेगे आज हम उसे कंप्लीट कर लेंगे फिर 5.7 जब कंप्लीट हो जाएगा तो आने वाला जो हमारा 5.8 होगा उससे रिलेटर जो कंसेप्ट होंगे उसको पढ़ने के बाद हम लोग करेंगे ठीक है तो अगर आप मेंने चैनल पर पह स्क्रिप्शन लेने के बाद आको सारी चीजे हैक्श को पहले से मिल जाये है तो यहां पे आपको पता है कि मैं आपर मैंने Ready Clans यẺ यहां और बहुत ही संदार हं और सरे मेरे, आप चिखेंने लेकर बशानने, स्युक्त से सबेसों के से अइक पाहिप बेसिक से लेकर हैं, बहुत ही पैसिक सकते हैं बहुत ही हैं, अजे मैंजुट ही इरह से लाज और से अच्छे। पनीको नहींते हुआ सबोती हैं, सबस्कात्यिए亲Butik तो दर्साय की d2y by dx square equal to 49 y यह दिया हुआ है तो तो d2y by dx square दिया हुए तो सबसे पहले हमारा main purpose क्या होगा कि सबसे पहले हम चाहेंगे कि यहां पे d2y by dx square का मान निकाला जाए तो सबसे पहले चलते हैं हम लोग उसके लिए first function उठाते है function हमारा पास y equal to 5500 e का power 7x plus 600 e का power minus का 7x यही सवाल है हमारा पास ठीक है सबसे पहले हमनों क्या करेंगे differentiation करेंगे तो करते हैं differentiation dy by dx तो dy by dx कितना आएगा साथ पच्चे यहां पे तो 500 का 500 रहेगा ही और पावर 7x का वैसे ही रहेगा लेकिन 7x मेंसे क्या आएगा प्लस 600 रहेगा और e का पावर 7x यह भी रहेगा और 7x मेंसे क्या निकल जाएगा माइनस का 7 अपको निकल जाएगा और जरा इसको लिखें तो क्या लिखेंगे यह भाई भाई भी एक्स इक्वल्टन साथ बचके 35 हो जाएगा 35 सब्सक्क्राइब यह यह थिर्ठ लोओ लौस माइनस यहहां पर हो जाएगा आपको माइनस यानी कितना यह आपके पास आगया पर्थम डेरिवेशन यानि फास्ट डिफ्रेंसियेशन आपका आ चुका है अब बढ़ते हैं सेकंड डेरिवेशन की तरफ डी टू आए बाया डी एक्स सब्सक्राइब बढ़ते हैं तो इसका डिफ्रेंसियेशन फिर से करना पड़ेगा यह 25 आपको बना रहेगा इकाप और 7x है वैसे रहेगा इंटू फिर 7x क्या होगा करेंगे तो माइनस का से माइनस का से यहां पर यहां को लग जाएगा प्लस चीए अब कर लेते हैं हुना तो कितना बनेगा डी एक्स इसक्वारिग्वल टू यह बनेगा साथ पाचे 35 है ना और यहांस से साथ यह एटीस और 213 कितना हो जाएगा 24,500 यहां पर 24,500 यहां का हो जाएगा एका पावर क्लसट का 7X ठीक है यहां के गुणा कर लेते हैं साध्डुना, चोग, और साचोग, 28,98 और 28,9 यानि 29,200 ऑका हो जाएगा क्या सवाल करें सवाल कर रहा है कि आप तरफ लिखेंगे और दूसरी तरफ हम क्या करेंगे वाइं में 49 क्या हैं पर देखेंगे क्या दोनों बड़ाबर आ रहे की नहीं आ रहा है अगर बड़ाबर आ गया तो हमने उसको क्या किया प्रूफ कर दिया चलते हैं देखते हैं तो इसको इसको करना है आपको किसके बड़ाबर उनचास वाई के लिखते हैं ऋनचास इंटू वाई कावान कितना दिया है यहां पर यह आपको दिया है पांसो कब आपर श हैं और प्लस छे सो इकॉफ और माइनस का से जिख है चलेगा अब इसको कर लेते हैं जहां सा गुना तो गुना करेंगे थो पैसिकली हम क्या निखेंगे अब यह तो प्लस चे से बुना करते हैं छो नौ कितना हो जाएगा आपको यहां से चार और आपको यहां बनेगा चारच चोबिस और पांच बनेगा यहां पर चार्च चारच और दोसो कैसे आगे थोड़ा सा देख लेते हैं इसाद करें साधुना का ठीक है ना यहां पर साथ ना कितना बनेगा चोदर बरेंगा और फिर साथ चोगा आटहीश और एक कुंटिस तो यह तो यह तो यह आपकी तो यह सेट कर देटें उन्ती जर कितना है और वाला गुष्ट को समझते हुए आप से कर सकते हैं बढ़ते हैं नेक्स कोश्चन को इसके बाद वाला कॉश्चन 15 के बाद हमारे बास 16 नमर कोश्चन है इसको अब हम इसे रौट करेंगे तो बढ़ते है question number 16 की तरफ ठीक है question number 16 क्या कर रहा है question number 16 आपके सामने आदिया हुआ e का power y into x plus 1 equal to 1 ठीक है बढ़ाबर कहड़ा है कि 1 है तो तरसाएं कि d2y by dx square इसके बढ़ाबर d2y by dx का whole square तो उसको क्या करना है square करना है तो square करने के बाद जुआएगा और जो d2y by dx से square आएगा दोनों क्या होने चाहिए बढ़ाबर होने चाहिए यही आपसे सवाल पुछा जा रहा है ठीक है तो चलते है जबागा आते हैं दिमाग कैसे करेंगे question को बढ़ते हैं देगे question question हमारे सा सब्सक्राइब कर लेंगे तो question बहुत ही आसाम हो जागा देखिए क्या कर रहे है यह वाला गुना में है तो कहां से लाजाएगा वान के भाग में यानि वान अपन एक्स प्लस वान हो जाएगा क्लियर है अच्छा अब काम करते हैं दोनों साइड दोना तरफ लोग लगा करते हैं लोग क्यों लगा लें देखेगा लोग लगाने से क्या फड़ता है यहां पर लागेगा लोग ऑप लॉड़ य इक्वाल दू लॉड़ वन अपॉन एक्स प्लस वान यह हमने करते हैं ठीक है अब आप जानते हैं कि लोग ईका और वाई लोग के पावर में कोई इंक्वादा लॉड़ यह वाला लिख रहा है कि लॉड़ एक्स वॉन अपॉन और पर रखा है कि लॉड़ और वाई बी क्या होता है ठीक है लॉड़ यह देखिए लॉड़ ए जाना है पहले से भी जानते हैं अगर नहीं पता तो आप यहां लगा सकते हैं कि लोग इका जो वहले होता है बचेगा कि माइनस का लॉग एकस प्लस कितना बचेगा यहीत तो भुछ रहा है माइनस का लोग एक्स प्लस वन पर उडेंटां सका इसका इस्का करते हैं और इसरेशो करते हैं डिवाइघ्स डिवाइडी एक्स ट्रोग का इख्म किया होता है वन घटेंगर एक्स उता या रही ं और इसरेछेशें झाल लिवेगो जोिद detta सब्सक्राइब निकाल भी रहे हैं तो चलिए तो आप इसे नोट कर लेंगे मिटारें इसको यह भी पॉइंट आप नोट कर लीजेगा लॉग ए कितना वन लॉग वान कितना जे रो चलेंगे बढ़ते आगे देखिए अब यहां से हम निकालते हैं डीटु वाय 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 डी उपर वाल का दिफल्सक्राइब ध्बन मैन्स फॉल मला निचे वाले का डष्पर shs क्या होगा अधा किया रिवह यहकी वाल डीटु पर उपर अपन पना मामानस हो जाएगा मैनस का वॉन जईक है इलसे में में लिखा उपार वाला वाला है तो सब्सक्राइब टो ने रिखा हूब पिर मैंनस आता है मैंनस लिखा हुँए निच्छा उपर माला-टी षयाओ-टी आद्ड invites तो डिखा हुआ नीचे वाले का स्कॉार हमने लिख लिए अब यह बनेगा जी और यह माइनस माइनस बनेगा प्लस यानि डी टू आपको आपको आचुक रहे है डी एकस स्कॉार का भी वैल्यू चलेगा यह हमने यहां तक निकाल लिया और यह हम चल रहे हैं सवाल हमारे पास बोला है क्या प्रूफ करना है तो हमें को यह करना है कि यह करना है कि यह करना है कि आप यह बढ़ाओ यहां लिखेंगे पूरा का पूरा हो यह तो हमें कर दिया होल इसक्वेर है अब यह तो आपको इसको रहने लेते हैं यह सवाल आपका प्रूफ तो यह कोशन था आपका कोशन से था तो थोड़ा से अध्यस्ट करते तो हो सकता था कि आपको प्रोब्लम आए ठीक है तो आपको सारी चीजे बिल्कुल अच्छे समझ में होगी अगर आपको लॉग का कंसेट नहीं पता है ठीक है तो आप लॉग का कंसेट के लिए आप मेरे से पूछ सकते हैं कि जो भी कंसेट है मैं आपको वार्शब के थूरू आपको उसके फर्मुलेज वगरा जो भी होते म आपने दोस्तों को भी सेर कर सकते हैं ताकि वह भी जूड के आप यहां की क्लासिस का सारा अनंद ले सके ठीक है तो आप इसे नोट करें फिर हम इसे अगला कोशन की तरफ और यहां पर आपको समापर हो जाएगा इस वीडियो का तो कोशन नमर्लास को ध्यान से देखेंग चाहिए इशे स्कॉाइर ब्लस गूना वाइ-2 टू इंटू एकसे स्कॉाइर क्लस ब्लस ओर और बुना वाइ-1 बडावर क्या सुसेधर करना आपको बडावर आपको 2 सिर्थ करना यही आपके पास सवाल है तो चलिए देख लेते हैं यहां पर आम इसको लिखते हैं y इसका पावर आप जानते हैं कि पवर एक पावर वाले इसी कैसे कहां आता है पावर आता है में सब्सक्राइबर अब चैन पड़ता लेते हैं तो बचेगा आपको टैनि इंभर्स एक बढ़ जाएगा तो ये हमने कर लिया पावर का और 파वर जान किसा करना प्याएगा पड़ प्लस एकस्वाय कि यहां पे आपको बंजाएगा डिफरेंसियेशं डी याप की स्कान आपको आ जाएगा चलेगा अब यहां पे जहांदा लिखाया वाई-टू और याइस का कनसेट हम पहले ही बता चूगे हैं वाई-टू का मतलब होता है डी-चू-वाइ-बै डी-एकस- और y1 का मतलब होते हैं d by by dx यह concept आपको पता होना चेहाँ और पता भी होगा यह ठीके चलते हैं d2 y by dx का यह हमने y1 निकाला basically d y by dx यह हमारा y1 है ठीके यह हमारा y1 लिखा गया है अच्छा कोई बात नहीं बढ़ते हैं आगे आप निकालांगे d2 y by dx square चले d2 y by dx square चले और यहां पे टैनी बड़ा कीतना होगा इंटू नीचे वाला कीतना है वन प्र लस एकस कुआ इसका कितना से क्या हो кажता है नीचे वाले का होता है क्या होता है तो और वाले का वॉल हो नीचे वाले का हो गया इंचु उपर वाला जयोगत्य वह भी लिखी अब यहां से 1 प्लस एस्सक्वार से 1 प्लस एस्क्वार हमारा कटे जाएगा बचा क्या यहां बचेगा आपको दो माइनस यहां क्या बच रहा है यहां से भी टू तो इसको गुना कर जाते हैं दो दूना कितना हो जाएगा यह हो जाएगा को यहां बच चलेगा यहां पर यहां पर इसका डिफरेंशिशन लेकिन को क्या चाहिए हमको चाहिए जो हमको साबिट करना है इसको प्रूफ करते हैं आते हैं पूशन पर जो उनको प्रूफ करने हैं यहां से प्रूफ कर लेंगे यह हमारा डी टूफ है इसका इस्तेमाल करेंगे सवाल को सौल करने के लिए तो सबसे पर्ले लिखा एक स्कुर्ण का होल इसको गया है जआ एको स्कुर्स पूरर एक्षक माइन गाल लिख लिख दिया यह तो इसके इसको एक्षक लिए निचे में कितना एक इसका कितना है यह हमारा हो जाएगा एक गुना में यहां से 2x और साथ में क्या है एक स्क्वाइर प्लस वन भी है और वाई वन कितना है यहां आपके सामने यहां पर है इंटू टैन इंभर्स एक्स अपॉन कितना 1 प्लस एक्स का स्क्वाइर ठीक है और इसको सॉल्व करते हैं कि बैल्यू कितना आना चाहिए यह सजाय है आपको समझ में आया यह सवाल था यह हमारे ट्या है डी टू इस इसकोयर जो हमने यहां सा रखा है ठीक है यह तू एक्स कोश्टन में था टू एक इंटू बस एक्स का और यहां बचा कितना बचा वाई पास 2 माईनस 4 इन्तो Earth इन्टू 10 इनवर्स एक्स रहे और साथ में क्या बच रहा है यहां पे serious कितना हो जाएगा ग्रामर्ण इन एक कितना चाह और साथ में क्या रहेग्स में एक स्कर रहे गाना दू दू एक्स और टैन रहे है तो माइनस का 410-6 और यह प्लस का 4, 10-6 कर जाएगा बचा क्या हमारे पास? बचा हमारे पास 2 और यह तो पुरूफ करना था तो यह हमारे पास क्या हो चुका है यह आपका फूरूफ हो चुका है और इसी के सांथ हमारा होता है यह session sum up 5.7 का total हमारे पास solution complete हो चुका है आपको जो भी concept है वो सारी चीज़े clear है ठीक है यह हमारे पास double differentiation से related एक chapter था जो हमने आज clear कर लिया और यह हमारा final session था lecture 3 यह basically 17 question थे जिसमें हमने इसको तीन पार्ट में complete करा हुआ है ठीक है अगर आपने पीछे का वीडियो नहीं देखा हुआ है तो आप पीछे के lecture 1 और lecture 2 देख लेंगे प्रोपर इसकी playlist बनी हुए ठीक है playlist में जाके आप इसे खोज सकते हैं आपको मिल जाएगा 5.7 का solution ठीक है और आपको सब बस एक ही काम करना होगा आपको डायल करना होगा आपको यूट्यूब में नौसाद आलम classes और वहां पे आपको playlist मिलेगा जब आपको लोगों पे क्लिक करेंगे और बहुत सारी playlist मिल जाएगी आपको टूल की फिजिक्स की playlist मिल जाएगी जहां पे current electricity पहले से complete हो चुगा है साथ में आपको मिलेगी फिजिक्स की आपको संधारी जो एलेक्ट्र स्टेटिक से उसकी वी क्लास से चल रही है ठीक है वहां पे असानी से clear वहां पे हो जाएंगे अगर आप वीडियो का अराम से देखते हैं समस्ते हुए ठीक है तो आप इसे question को और यह हमारे पास question question नमर सातरत हाराम से नोट करें या फिर करते हैं से स्टेशन का समापन तो आज के लिए इतना ही आज के मायत के लेक्चर में इतना ही आने वाला लेक्चर हमारा चलेगा solution का और उससे पहले हम लोग concept पढ़ेंगे जो डॉलेज और लेंगराजिस के थियोरम से अधारित होगा ठीक है तो करते हैं समापन स्याहिंद